हेलो एस्टूडेंट स्वागत है आपको एक बार फिर से आपके अपने यूटूब चैनल रस्तोगी कोची में तो आज के इस वीडियो में कलास 10 के गड़ेत प्रशनावली 12.1 के बारे में अध्यन करेंगे तो पिछले भाग में प्रशनावर एक प्रशनावर दो और प्रशनावर तीन को बताया गया था यदि उस भाग का वीडियो आप नहीं देखे होंगे तो प्लेलिस्ट में वीडियो है वहां से जाकर के उस भाग का वीडियो को आप देख सकते हैं तो इस भाग में प्रश्ण नमबर चार से लेकर के आगे के सभी प्रश्णों को हल करके बताया जाएगा तो एक इक लाइन को अच्छे से समझिएगा जहां आपको समझ में नहीं आएगा वहाँ पर आप सभी विद्यार्थी जरूर कमेंट कीजिएगा तो प्रश्ण नमबर चार है किसी कार के प्रतेक पहिये का ब्यास असी से में है यदि यह कार छाँछट कीमी प्रतिघंटे के चाल से चल रही है तो दस मिनट में प्रतेक पहिया कितने चकर लगाता है तो यहाँ पर जो है एक कार है और इसके प्रतेक पहिया का जो है क्या है ब्यास कितना है असी से में है और जो है यह कार जो है चाँछट कीमी प्रतिघंटे के चाल से क्या रही है चल रही है तो दस मिनट में पहिया कितने चकर लगाता है इसमें चकरों की शंख्या पूछा जा रहा है तो यहां सबसे पहले लिखेंगे हल और हल लिखने के बाद से अब यहां देखेंगे प्रश्ण में क्या क्या दिया गया है तो यहां पहला जो मान दिया गया है ब्यास तो ब्यास कितना दिया गया है असी तो ब्यास को किसे परदासित करते हैं तो डी से डी बराबर क्या है तो लिखेंगे यहाँ पर असी सेमी है ब्यास क्या है असी सेमी है और ब्यास को किसे दिखाते हैं डी से तो आर का सुत्र क्या होता है तो आर बराबर होता है डी बटा दो होता है मतलब तरिज्जा बराबर होता है क्या ब्यास बटा दो मतलब ब्यास के तो कितना हो जाएका आर बराबर जो है 40 हुज़ेगा तो समझ में आगया होगा कि 3 कितना गया 40 से लिए तो एक їх an buyers को जो है आप अपने क्या किजिए नोट करते चलियेगा है अब एक चकर में चली गई दूरी, चली गई दूरी, गई दूरी, तो एक चकर में चले गई दूरी को क्या कहा जाता है, परीधी कहा जाता है, तो यहां लिख लेंगे परीधी, और परीधी का सुत्र क्या होता है, तो आप सुभी विद्यारती जानते हैं, बताया गया है, कि परी पाई आर होता है किसका सुतर है परी दिखा तो अब यहां पर क्या करेंगे मान को रख लेंगे अब यहां लिखेंगे दो गुड़े पाई कमान क्या है बाइस बटा जो है साथ होता है और आर कमान देखें कितना दिया है चालिस दिया है तो यहां पर आर कमान परस्ट में चा 40 का गुड़ा कर लेंगे तो 1760 बटा हो जाएगा बटा में क्या है बटा में साथ है तो बटा में साथ हो जाएगा और यहां पर लिखेंगे सेमी क्योंकि परीद का मातर क्या होगा सेमी होगा अगर सवाल सेमी में है तो सेमी में होगा मीटर में है तो मीटर में होगा तो यहा 1760 बटा 7 से भी आ गया है अब यहां पर ध्यान दिजेगा अब इसका speed क्या है 660 कीमी प्रतिगंटे की चाल है मतलब एक मीनट में ध्यान देंगे यहां पर 660 कीमी प्रतिगंटे के चाल जब दिया गया है तो लिखेंगे कि 60 मीनट में कुल दूरी कितना गया है तो 60 मीनट में जो है टोटल दूरी जो है 660 कीमी गया है यहां लिख लेंगे 60 यहां लिखेंगे चुके 60 मीनट अब यह 60 मीनट का मतलब क्या है एक घंटा इसको बोला जाएगा क्योंकि यह एक घंटा में कितने कीमी जाएगी तो लिखा गया है यह साथ मिनट में कुल दूरी प्रश्ण में क्या दिया गया था 60 मिनट में कुल दूरी जो है 6,6 गया है कितना कीमी गया है तो इस लिखेंगे आप 6,6 कीमी गया है प्रश्ण में बोला गया है किसकी स्पीड क्या थी 6,6 कीमी परति घंटा मतलब एक घंटा में जो है 6,6 कीमी गयी तो यहां पे जो दिया गया है प्रस्ट में आप अगर年前 किये होंगे तो प्रस्ट को देख लिजेगा किया है देख लेंगे 664 किमी प्रतिगंटे की निकालेंगे कूले दूरी तो अब एक मिनट में कैसे निकलेगा तो लिखेंगे च्छाछट बटा अब यह साथ कहा चला जाएगा नीचे चला जाएगा तो कितना मिनट का जाएगा एक मिनट का जाएगा तो यह च्छाछट बटा क्या होगा है साथ हो जाएगा अब अगर य तो 6 से काटेंगे तो यह हो जाएगा 11 और यह हो जाएगा 10 तो क्या गया यहाँ पर 11 बटा 10 कीमी चला गया कितने मिनट में एक मिनट में चले गई दूरी जो है 11 बटा 10 कीमी है तो कितने मिनट में पूछा जा रहा प्रश्ण में तो दस मिनट में तो यहां लिखेंगे दस मिनट में चली गई दूरी दस मिनट में कुल दूरी कितने चलेंगे तो लिखेंगे दस मिनट में कुल दूरी तो दूरी कितना निकल जाएगा यहां पर अब 10 से गुड़ा कर लेंगे इसमें तो 11 बटा 10 और यहां 10 से गुड़ा करेंगे क्योंकि 10 मिनट में पुछा जार यह कितने मिनट में है तो एक मिनट में है और यह जो है 10 मिनट में है अब 10 से 10 को काट दीजिए, दस मिनेट में कितनी गई? 11 कीमी गई, याद रहे Cuando 10 मिनेट में कितनी? 11 कीमी गई, अब 11 कीमी को में मीटर कर लिया जाए तो कीमी किसमें आजाएगा मीटर में आजाएगा अब यहां 2 कीमी में इक 117 मीटर हो गया तो समझ में आरहोगा Electronic स्सेयमे में है परीद का जुमान निकलाथा 1760 बटा 7 जो निकला था वो सीमी में निकला था अब यहां भी जो है सीमी को भी बदल मीटर को भी सीमी बदल देंगे तो क्या जाएगा 11000 है और यहां 100 से क्या करेंगे गुड़ा कर लेंगे तो मीटर से किसमें आ जाएगा सीमी मा जाएगा अब कितना हो जाएगा 21,91 हो जाएगा तीन 0, दो 0 मिल करके टूटल कितना 0 हो जाएगा तो 5 0 हो जाएगा तो 5 0 काईसे आया, समझ में आ गया होगा गुड़ा कर लिजेगा तो यह जो है कीमी से पहले मीटर में बदले और मीटर से किस में बदल दिए सेमी में बदल दिये तो समझ में आ गया होगा कि कैसे जो है इसको बदला जा रहा है तो अब देखेंगे इसमें दस मिनट में चक्रो की संख्या निकालना मन पहिये की चक्रो की संख्या क्या है तो अब यहां पर लिख लेंगे पहिये की चक्रो की संख्या नीचे यहां लिख चक्रों की शंख्या कैसे निकलेगा बहुत असान है कुल चक्रों की शंख्या आपको निकलना है तो जो दस मिनट में चली गई दूरी में और एक चक्र से भाग दे देंगे लिख लेंगे आप दस मिनट में दस मिनट में चली गई दूरी में किसे भाग करेंगे एक चक्र में ध्यान देंगे आप यहां पे जो है लिख लेंगे बटा नीचे लिख लेंगे बटा और एक चकर में चली गई दूरी तो यहां लिखेंगे एक चकर में चली गई दूरी से भाग कर दीजिए अभी चकरों की संख्या निकल जाएगा तो एक चकर में यहां लिखेंगे चली गई दूरी तो जब चली गई दूरी जब निकल जागा है हम हाग कर देंगे तो क्या जाएगा बताए यह दस मिनट में चली गई दूरी कितना है था 11, 12, 3, 4, 5, 0 था बटा और एक चकर में चली गए दूरी जो है उपर निकाला गया था प्रश्ण में जो है देखे होंगे 1700 क्या था? 60 बटा क्या है? 7 है तो यह एक चकर में चली गए दूरी है और यह है जो 10 मिनट में चली गए दूरी है यह 7 कहां चला जाएगा? उपर चला जाएगा अब यह जब 7 यह ऊपर चला जाएगा तो कितना उतर जाएगा यहाँ पर 11, 12, 3, 4, 5, 0 गुड़े क्या होगा 7, बटा और निचे होगा 1760 अब 1760 से क्या करेंगे भाग कर देंगे भाग देंगे यहाँ पर क्या कर सकते हैं 0 से 0 कार दीजे 11, 77 हो जाएगा 11, 77 और कितना जीर हो जाएगा यहाँ पर 1, 2, 3, 4, 0 हो जाएगा बटा 176 अब 176 से जब इसमें भाग कर देंगे तो कितना एंसर आजाएगा इसका एंसर आजाएगा 4,375 चकर तो इस जो है 10 मिट में कितना चकर लगाएगा तो 4,375 चकर लगाएगा तो थोड़ा सा एक कोशन बड़ा है लेकिन बहुत ही आसान है यदि आपको ये प्रशन समझ में नहीं आया होगा तो वीडियो को एक बार और देखिएगा जिसे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा तो प्रशन नमर अब पांच सीखेंगे कि प्रशन नमर पांच क्या है तो प्रशन नमर पांच है निमलिखित में से सही उतर चुनिये तथा आपने उतर का ओचितर कीजिये मतलब ओचित भी आपको देना है यदि एक बिरित का परिमाप और छेतरफल संख्यात्मक रूप में क्या है बराबर है तो उस बिरित की तरिज्जा है तो यहाँ पर प्रशन में बोला गया है कि अगर एक बिरित का जो परिमाप है परिमाप मतलब परीद ही और उसका छेतरफल जो है संख्यात्मक रूप से क्या है बराबर हैं तो बताए बृत की तरिज्जा क्या होगी तो यहां पर लिखेंगे सबसे पहले हल और हल लिखने के बाद से देखेंगे प्रशना नुशार प्रशन में क्या कहा गया है तो यहां लिखेंगे प्रशना नुशार और प्रशना नुशार में क्या कहा गया है कि बृ बिरित का परिमाप किसके बराबर है तो बिरित का परिमाप बराबर है च्छेतरफल के किसके च्छेतरफल के बिरित के च्छेतरफल के संख्यात्मक माना आपस में क्या है बराबर है तो बिरित का परिमाप का सुत्र क्या होता है परिमाप मतलब परीद तो परीद का सुत्र आ होता है पाई आर का स्क्वाइर होता है अब यहां लिख लेंगे टू पाई आर लिख लेंगे बराबर यहां लिखेंगे पाई आर यहां कितना है तो दो घात है तो इसको दो बा लिख लेजे आर गुड़े आर हो जाएगा अब यहां ध्यान से देखेंगे इसमें क्या है तो देखेंगे यहां पर क्या है पाई है तो पाई से पाई को काड़ दीजेगा आर से आर को काड़ दीजे बचा क्या तो बचा यहां पर दो तो दो बराबर क्या बचा आर या आर बराबर क्या हो जाएगा दो दो क्या हो जाएगा यहां पर मात्र यहां देख लेजिए आर कामा आफ उसके छेतरफल के क्या है बराबर हैं तो यहां 2 5 R होगा पाइ और स्क्राइट आर स्क्राइट था इसने दो बर कुणा करेंगे पाई से पाई को कार दीजेगा र से और को कार दीजेaina तो दो बराबर आर और और बराबर दो मात्रा तो पता है इसमें बिकल्प कौन सा सही है तो बिकल्प नंबर ये जो है शही है तो यहां लिखेंगे बिकल्प ये जो है दो मात्रक सही है सही है तो समझ में आगे होगा तो यह अभिहास जो है आपको क्या होगा बारह दसमलो एक पूरा बताया जा चुका तो बारह दसमलो एक अभिहास में टोटल पांच प्रसंट थे तो पांच प्रसंट आप लो अच्छे से समझ लिए होंगे तो यह प्रसंट नमर एक से लेकर क प्रश्रमत तीन तक नहीं देखे होंगे तो प्लेलिस्ट में वीडियो है वहां से जाकर कि उस भाग का वीडियो अपलोड जरूर देख लिजे कल की वीडियों जो है बारह दसमलो दो अभिहास को सुरू किया जाएगा तो आज का वीडियो कैसा था आप सभी वीडियार्थी जरू कमेट कीजेगा वीडियो को लाइक कर दीजेगा और वीडियो को जादा से जादा अपने सभी दोस्तों के पास सेयर जरू कर दीजेगा मिलते हैं अब अगले भाग में तब तक के लिए सबी विद्यार्थियों को नमस्कार